नमस्कार दोस्तों, ऑनलाइन एग्जाम्स ट्यूटोरियल्स में आपका फिर से स्वागत है। आज हम जो पढ़ने वाले हैं वो है science यानी विज्ञान के बारे में, और इसके हम जो टॉप 500 यानी टॉप 500 एमसीक्यू लेके आने वाले हैं, तो ये उसका भाग वन है। यानी आज हम 100 क्वेश्चन आंसर इसके आपके सामने लेके आएंगे। और ये आपकी जो विभिन्न प्रकार की जो परीक्षाएं चल रही हैं अभी उत्तर प्रदेश के अंदर, चाहे वो पुलिस कांस्टेबल भर्ती परीक्षा हो या फिर टी UPTET यानी जो शिक्षा विभाग में टीचर भर्ती परीक्षा हो, या फिर UPPSC की जो विभिन्न परीक्षाएं चल रही हैं उनके उन वो चल रही हैं, तो उनमें विज्ञान विषय काफ़ी प्रमुखता से आ रहा है। तो इसके अगर 100 नंबर का कोई पेपर होता है तो कम से कम 10 नंबर का विज्ञान अवश्य आता है। तो ये आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, कृपया ध्यान से सुनिएगा। प्रश्न नंबर एक, किसी श्रृंखला में प्राथमिक उपभोक्ता होते हैं, तो इसका जो सही ऑप्शन ऑप्शन नंबर डी शाकाहारी। मांसपेशियों का अध्ययन करते हैं, तो मांसपेशियों का अध्ययन किसमें करते हैं? इसका जो सही उत्तर है वो ऑप्शन नंबर ए मायोलॉजी में। निम्नलिखित में से किसके कुसंक्रिया के कारण मानव शरीर में मिक्सीडिमा होता है? तो ये होता है ऑप्शन नंबर बी अवटु ग्रंथि के कारण। निम्नलिखित में से कौन सी ग्रंथि वृद्धावस्था में लुप्त हो जाती है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर बी थाइमस। निम्नलिखित हार्मोन में से किसमें आयोडीन होता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए थायरोक्सिन। प्रथम परखनली शिशु का नाम था, तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी लुइस। मानव शरीर की किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है? तो इसका सही option option number C Piyush. यदि माता पिता में से एक का रुधिर वर्ग ए बी यानी ब्लड ग्रुप अगर उस ए बी है और दूसरे का ओ है, तो उनके बच्चे का संभावित यानी पॉसिबल ब्लड ग्रुप क्या होगा? तो इसका सही option option number A, A या बी। निम्नलिखित में से किस कोशिका से इंसुलिन स्रावित होता है? तो इसका सही option option number B beta कोशिका। रक्त दाब का नियंत्रण कौन करता है? तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए अधिवृक्क। कौन सा हार्मोन लड़ो लड़ो हार्मोन कहलाता है? तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी एड्रेनल। इंसुलिन क्या है एक प्रकार का? तो इसका जो सही ऑप्शन ऑप्शन नंबर डी ये एक प्रकार का हार्मोन है। पेचिश रोग के लिए उत्तरदायी प्रोटोजोआ है, तो इसका सही ऑप्शन है option number A ant amoeba. आंखों की दूरदृष्टि की बीमारी किसके कारण होती है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर बी नेत्र गोलक के छोटा होने से। सबसे अधिक आयरन किस में पाया जाता है? तो इसका जो सही उत्तर है वो ऑप्शन नंबर बी हरी पत्तेदार सब्जियों में। निम्नलिखित में से किस विटामिन की कमी के कारण मसूड़ों से रक्त आता है और दांत हिलने लगता है? तो इसका सही उत्तर है option number C vitamin C.
शरीर में हीमोग्लोबिन का कार्य है, तो इसका जो सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, ऑक्सीजन का परिवहन। जब वृक्क कार्य करना बंद कर दे तो निम्न में से कौन सा पदार्थ जमा होता है? तो इसका जो सही उत्तर है वो ऑप्शन नंबर बी, रक्त में नत्रजनित अपशिष्ट पदार्थ। खुजली का रोग स्केबीज का कारण निम्नलिखित में से कौन सा है? तो इसका जो सही उत्तर है वो ऑप्शन नंबर बी, कवक। रिंग रोग के नाम से जाना जाता है, तो रिंग रोग के नाम से क्या जाना जाता है? इसका है सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए, शैवाल रोग। व्यापारिक कॉर्क प्राप्त होती है, इसका सही उत्तर option number C, cork cambium से। किस पादप हार्मोन के छिड़काव से अनिषेक फल प्राप्त किए जाते हैं? तो इसका जो सही उत्तर है वो ऑप्शन नंबर ए, ऑक्सीन। कोशिका के भीतर श्वसन यानी सांस लेने का केंद्र होता है, तो इस जो ऑप्शन दिए गए उनमें सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी, माइटोकॉन्ड्रिया। तितली की आंखें रात में क्यों चमकती हैं? तो इसका जो सही उत्तर है वो है option number B, tapetum lucidum के कारण। निम्न में से किस जंतु में अश्रु ग्रंथि नहीं होती है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर डी, घड़ियाल। सबसे विषैली मछली है, तो इसका जो सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, पाषाण मछली। पौधों की आंतरिक संरचना का अध्ययन कहलाता है, तो इसका जो सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, शारीरिकी। मानव का जैविक नाम है, मानव का जैविक नाम क्या है? इसका है सही उत्तर option number C, Homo habilis. उल्टी उड़ान भरने वाला पक्षी है, तो कौन सा पक्षी उल्टी उड़ान भरने वाला? इसका ऑप्शन है सही humming bird, option number D. निम्नलिखित में से कौन सी व्याधि अनुवांशिक है? तो इसका सही उत्तर option number A, haemophilia. Gas engine की खोज किसने की? तो इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर सी, डैमलर ने। परमाणु बम का आविष्कार किसने किया? तो इसका जो सही उत्तर है वो option number B, J Robert Oppenheimer ने। लेजर का आविष्कार किसने किया था? तो लेजर का आविष्कार जो किया था उसका सही उत्तर है option number D, T H Maiman. हीरा चमकदार दिखाई देता है, तो इसका क्या कारण है? इसका सही है ऑप्शन है ऑप्शन नंबर डी, सामूहिक आंतरिक परावर्तन के कारण। चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक है, चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक क्या है? Option number A, weber. Decibel होता है, तो डेसिबल क्या होता है? ऑप्शन नंबर बी, एक ध्वनि स्तर का मापन। कमरे को ठंडा किया जा सकता है, तो इसका जो सही ऑप्शन ऑप्शन नंबर सी, संपीड़ित गैस को छोड़ने से। प्रकाश का वेग सर्वप्रथम किसने ज्ञात किया? तो इसका जो सही उत्तर है वो ऑप्शन नंबर सी, रोमर ने।
प्रकाश का वेग अधिकतम होता है, तो प्रकाश का वेग अधिकतम कहाँ होता है? ऑप्शन नंबर डी, निर्वात में। सूर्य ग्रहण के समय सूर्य का कौन सा भाग दिखाई देता है? तो इसका जो सही उत्तर है वो ऑप्शन नंबर बी, किरीट। मृग तृष्णा बनने का कारण है, तो इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर ए, पूर्ण आंतरिक परावर्तन। किस गुण धर्म के कारण पानी से भरे बर्तन में डुबाई गई छड़ी मुड़ी हुई प्रतीत होती है? तो इसका जो सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी, अपवर्तन। सूर्य ग्रहण कब होता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, प्रतिपदा के दिन। वह ताप जिस पर बर्फ, पानी और वाष्प संतुलन में रहता है कहा जाता है, तो इसका जो सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी, त्रिक बिंदु। निम्न तापी इंजनों का अनुप्रयोग होता है, तो इसका जो सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, रॉकेट प्रौद्योगिकी में। आकाश का रंग नीला प्रतीत होता है, तो इसका क्या कारण है? इसका ऑप्शन नंबर बी, यानी प्रकीर्णन के कारण। निम्नलिखित में से किसकी इकाई न्यूटन मीटर नहीं है? तो इसका जो सही उत्तर है वो ऑप्शन नंबर ए, बल की इकाई न्यूटन मीटर नहीं है। वस्तु को गर्म करने पर उसके अणुओं, तो ये जो चार ऑप्शन है इसमें जो सही ऑप्शन है अणुओं की चाल बढ़ जाएगी, यानी ऑप्शन नंबर ए सही है। इनमें से जब जल ऊंचाई से गिरता है तो उसका ताप क्या होता है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर बी, बढ़ जाता है। चावल को पकाने में कहाँ अधिक समय लगेगा? तो ये जो ऑप्शन है इसमें सही option option number C, Mount Everest के ऊपर। वॉशिंग मशीन का कार्य सिद्धांत है, तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, अपकेंद्रण। पानी के एक गिलास में एक बर्फ का टुकड़ा तैर रहा है, जब बर्फ पिघलती है तब पानी के स्तर पर क्या प्रभाव होगा? तो क्या प्रभाव होगा? इसका सही ऑप्शन ऑप्शन नंबर सी, उतना ही रहेगा, यानी कोई असर नहीं होगा। लैंप की बत्ती में तेल चढ़ता है, तो इसका कारण है option number B, capillary action, यानी कैपिलरी क्रिया के कारण, ऑप्शन नंबर बी। पानी से निकलने पर सेविंग ब्रश के बाल आपस में चिपक जाते हैं, तो इसका क्या कारण है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है option number option number B, पृष्ठ तनाव, यानी सरफेस टेंशन। यदि लोलक की लंबाई चार गुणा कर दी जाए तो लोलक के झूलने का समय क्या होगा? तो इसका जो सही उत्तर है वो ऑप्शन नंबर डी, दुगना होता है। कोई साइकिल सवार किसी मोड़ में घूमता है तो वह, इसका सही ऑप्शन ऑप्शन नंबर बी, अंदर की ओर झुकता है।
कोई भी नाव डूब जाएगी यदि वह पानी हटाती है अपने, तो इसका जो सही ऑप्शन है वो ऑप्शन नंबर ए, आयतन के बराबर। द्रव में आंशिक या पूर्णतः डूबे हुए किसी ठोस द्वारा प्राप्त उछाल की मात्रा निर्भर करती है, तो इसका जो सही उत्तर है वो ऑप्शन नंबर ए, ठोस द्वारा हटाए गए द्रव्य की मात्रा पर। बर्फ पर स्केटिंग करना प्रदर्शित करता है कि दाब बढ़ाने पर बर्फ का गलनांक क्या होगा, तो इसका जो सही उत्तर है वो ऑप्शन नंबर ए, घट जाता है। निम्नलिखित में से किसमें गतिज ऊर्जा नहीं है? तो इनमें से किसमें नहीं है? इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी, खिंचा हुआ धनुष। जब दूध को बिलोया जाता है तो उसमें से मक्खन अलग हो जाता है, तो इसका क्या कारण है? इसका सही ऑप्शन ऑप्शन नंबर सी, केंद्र प्रसारी बल। यदि किसी वस्तु का वेग दुगना कर दिया जाए तो, तो क्या होगा? इसका है सही ऑप्शन ऑप्शन नंबर सी, उपर्युक्त दोनों, यानी संवेग दुगना हो जाता है और गतिज ऊर्जा चार गुना हो जाती है। न्यूटन की गति का प्रथम नियम क्या कहलाता है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी, जड़त्व का नियम। निम्नलिखित में से कौन सा यंत्र प्रत्यावर्ती धारा को एकदिश धारा में परिवर्तित करता है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए, अल्टरनेटर। बल गुणनफल है, तो बल किन दो चीजों का गुणनफल है? इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी, द्रव्यमान और त्वरण का। एक कार बैटरी में प्रयुक्त विद्युत अपघट्य होता है, तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, सल्फ्यूरिक अम्ल। निम्नलिखित में से कौन सी गैस चांदी की सतह को काला कर देती है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर बी, ओजोन। जल में आसानी से घुलनशील है, तो क्या चीज जल में आसानी से घुल जाती है? इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी, अमोनिया। पीला फास्फोरस को सुरक्षित रखा जा जाता है, तो इसका जो सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी, जल में। वनस्पति घी के निर्माण में कौन सी गैस प्रयुक्त होती है? तो इसका जो सही option option number B, hydrogen gas. भार के अनुपात में जल में हाइड्रोजन व ऑक्सीजन का अनुपात होता है, तो कितना होता है? इसका सही ऑप्शन ऑप्शन नंबर ए, एक अनुपात आठ। क्वार्ट्ज किससे बनता है? तो इसका जो सही ऑप्शन है option number D, calcium silicate से। बढ़ते हुए पौधों को निम्नलिखित में से किस तत्व की सबसे अधिक मात्रा में आवश्यकता होती है? तो इसका जो सही option option number C, nitrogen gas की। डॉक्टरों द्वारा एनेस्थीसिया के रूप में प्रयोग होने वाली हास्य गैस है, तो इसका सही उत्तर है option number B, nitrous oxide. निम्नलिखित निम्नांकित में से कौन कठोरतम धातु है? इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर डी, प्लेटिनम।
विद्युत बल्ब का तंतु किसका बना होता है? तो ये किस मटेरियल का बना होता है? इसका ऑप्शन नंबर बी यानी टंगस्टन का। सौर सेलों में प्रयुक्त होने वाले मुख्य पदार्थ कौन है? तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए, सिलिकॉन। कृत्रिम हीरा के नाम से जाना जाता है, तो किसको कृत्रिम हीरा के नाम से जाना जाता है? Option number A, silicon carbide को। निम्न में से कौन सा सामान्य ताप पर द्रव्य है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी, पारा। सीसा का निष्कर्षण मुख्यतः किस अयस्क से किया जाता है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए, गैलना। संचायक बैटरियों में निम्नलिखित में से कौन सी धातु का प्रयोग किया जाता है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए, सीसा। नाभिकीय रिएक्टर की रचना के लिए अनिवार्य तत्व है, तो क्या अनिवार्य है? ऑप्शन नंबर बी यानी जिरकोनियम। निम्न में से कौन सी धातु कमरे के ताप पर द्रव्य अवस्था में होती है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी, गैलियम। तड़ित चालक निर्मित निर्मित होते हैं, तो तड़ित चालक निर्मित होते हैं किस चीज से? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, तांबा से। वायु में थोड़ी देर रखने पर किसी धातु के ऊपर हरे रंग के बेसिक कार्बोनेट की परत जम जाती है, तो वह वह धातु है। इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी, तांबा। निम्नलिखित में से किससे टेप रिकॉर्डर की टेप लेपित रहती है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए, फेरोमैग्नेटिक चूर्ण। सोना को कठोर बनाने के लिए उसमें क्या मिलाया जाता है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी, तांबा। पारा का निष्कर्षण किया जाता है, तो इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी, सिनेबार से। सोडियम के टुकड़े को यदि पानी में डाला जाए तो वह क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी, तैरता हुआ जलने लगेगा। शून्य समूह में रखे गए तत्व किस नाम से जाने जाते हैं? इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी, निष्क्रिय तत्व। लोहे को इस्पात में बदलने के लिए कौन सी धातु मिलाई जाती है? इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी, निकेल। किस पदार्थ के लगाने से कटे स्थान से रक्त का बहना रुक जाता है? तो इसका सही उत्तर option number A, ferric chloride. निम्नलिखित में से कौन धातु पीतल, कांस्य तथा जर्मन सिल्वर इन सभी में उभय घटक के रूप में विद्यमान है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी, तांबा। ऑप्शन नंबर ए, तांबा। प्रथम विश्व युद्ध में निम्नलिखित में से किस एक का रासायनिक आयुध के रूप में प्रयोग किया गया था? तो इसका सही उत्तर है मस्टर्ड गैस। स्थिर ताप पर किसी गैस का दाब तिगुना कर देने पर उसका आयतन हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर एक, तिगुना हो जाएगा।
शराब में उपस्थित रहता है, तो इसका सही option option number B carbon dioxide. Meson के खोजकर्ता हैं, तो मेसोन के खोजकर्ता कौन है? Option number C Yukawa. किसी तत्व के परमाणु में दो प्रोटॉन, दो न्यूट्रॉन और दो इलेक्ट्रॉन हो तो उस तत्व की द्रव्यमान संख्या कितनी होगी? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी चार। नाभिक से निकलने वाले विकिरणों से किसकी वेधन क्षमता सर्वाधिक होती है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए गामा किरणों की। समभारिक में किसकी संख्या समान समान होती है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी न्यूक्लियन। तो दोस्तों ये थे आज के हमारे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस विज्ञान के भाग एक से। आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने दोस्तों को ताकि वो भी इससे लाभ उठाएं और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। साथ में घंटी का आइकन बना हुआ है उसको प्रेस कीजिए, क्योंकि हम इस विज्ञान सीरीज़ के बाकी और भाग भी लेके आएंगे और हम जो यूपी की जो भर्ती परीक्षाएं हैं उनके विभिन्न प्रकार के वीडियो जैसे गणित और भी जो जितने भी सब्जेक्ट हैं उनके अलग-अलग वीडियो लेके आएंगे। <clears throat> तो उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और आपकी अगर कोई क्वेरी है या आपका कोई सुझाव है तो आप इस वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं या फिर ये हमारी ईमेल आईडी हम आप हमें ईमेल कर सकते हैं। धन्यवाद।